आप जब भी घर बनवाते होंगे तो उसमें अच्छे से अच्छा फर्नीचर लगवाने का विचार रखते होंगे, लेकिन कई आप अपने बजट के हिसाब से काम कर लेते हैं। वहीं भारत में चंदन की सबसे महंगी लकड़ी माना जाता है, तो वहीं ऐसे आपको बता दें कि इसका एक पेड़ लगने में काफ़ी साल लग जाते हैं। साथ ही इसका उपयोग कई तरह से भी होता है, इसलिए इस लकड़ी को अधिकतर लोग सबसे महंगी लकड़ी मानते हैं, लेकिन आपको बता दें कि ऐसा नहीं है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी कौन सी है। दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी अफ्रीकन ब्लैकवुड है। अफ्रीकन ब्लैकवुड दुनिया की सबसे महंगी लकड़ियों में से एक है। साथ ही इसे धरती पर मौजूद सबसे मूल्यवान वस्तुओं में से भी एक माना जाता है, जिसकी वजह से दुनिया में इसका बहुत कम पाया जाना है। दरअसल अफ्रीकन ब्लैकवुड दुनिया के एक सौ सत्तानवे देशों में से सिर्फ 26 देशों में ही लगता है। साथ ही इसके पेड़ को पूर्ण रूप से विकसित होने में 60 सालों का समय लग जाता है। अब अफ्रीकन ब्लैकवुड के बहुत ही कम पेड़ बचे हैं। यही वजह है कि इसके दामों में लगातार दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है। मूल्य रूप से अफ्रीकन ब्लैकवुड का पेड़ अफ्रीका महाद्वीप के मध्य और दक्षिणी भागों में ही ज़्यादा उगता है। इस लकड़ी की कीमत सात से आठ लाख रुपए किलो है। इस लकड़ी की कीमत में तो आप कोई फ्लैट खरीद सकते हैं। इस लकड़ी के फर्नीचर के अलावा शहनाई, बांसुरी सहित कई संगीत वाद्य यंत्र भी बनाए जाते हैं। इससे बनने वाली हर चीज़ काफ़ी महंगी होती है। अमीर लोग अपने घर को आकर्षक बनाने के लिए इस लकड़ी का फर्नीचर उपयोग करते हैं। जाहिर सी बात है, इस लकड़ी की मांग और कीमत को देखते हुए इसके दुश्मन भी बहुत होंगे। तस्कर इस लकड़ी का पेड़ बनने से पहले ही इसे काट कर इसकी तस्करी कर रहे हैं, जिसकी वजह से केन्या और तंजानिया जैसे देशों में अफ्रीकी ब्लैकवुड को बचाने के लिए हथियारबंद जवान तैनात किए गए हैं। तो अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज़ पर। नमस्कार।